दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। दोस्तों, आज है 19 जून। एक बार फिर से हम आपके लिए 6 बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, 6 विभागों के अंतर्गत बम्पर भर्तियों की अपडेट आ चुकी है। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो। 8वीं, 10वीं, 12वीं डिग्री, डिप्लोमा और भी अन्य योग्यताओं से आप अप्लाई कर सकते हो। Male female both candidate in form को भर सकते हैं। इनमें कुछ भर्तियां ऐसी भी निकली है जिनके लिए आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना होगा। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि किन किन विभागों के अंतर्गत ये भर्तियां निकली है, किस पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या पोस्ट वाइज eligibility क्राइटेरिया है, कैसे आप इन भर्तियों की नोटिफिकेशन की PDF download कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं आज की 6 बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, सभी भर्तियों के ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हो चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया भी स्टार्ट हो चुकी है। फर्स्ट नंबर की जो जॉब निकली है वो निकली है Tea Employees Provident Fund Organisation में, चाय कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। पोस्ट है Junior Assistant की। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर वेरियस नंबर ऑफ वैकेंसीज है। कैटेगरी वाइज वैकेंसीज आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो। सैलरी की वहीं बात की जाए तो 14,000 से 49,000 प्रति माह के लिए सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। बात अगर इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की की जाए तो ग्रेजुएट डिग्री यानी कि बैचलर डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट यहाँ पर मिनिमम 21 वर्ष है और मैक्सिमम 38 वर्ष है। एप्लीकेशन फीस की अगर इसमें बात की जाए तो ओपन या EWS category candidates के लिए 300 रुपये एप्लीकेशन फीस है। SC ST category candidates के लिए 200 रुपये एप्लीकेशन फीस है, जो कि आप ऑनलाइन तरीके से पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर इसमें बात की जाए तो ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट और कंप्यूटर टेस्ट के आधार पर इसमें आपका चयन किया जाएगा। अप्लाई मोड की अगर बात की जाए तो ऑनलाइन तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। जॉब लोकेशन असम है, ऑल इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। atepfo.in या फिर atpforecruitment.in ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर इसमें बात की जाए तो ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होंगे 15 जुलाई 2021 से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 14 अगस्त 2021 है। फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट भी 14 अगस्त 2021 है। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है ऑयल इंडिया लिमिटेड में। जी हाँ दोस्तों, Graduate Engineer की पोस्ट है, वेरियस नंबर ऑफ वैकेंसीज है। पोस्ट वाइज और कैटेगरी वाइज वैकेंसीज आप नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो। पे स्केल यहाँ पर 45,000 रुपये प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो बैचलर डिग्री यानी कि ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा मिनिमम 22 और मैक्सिमम 40 वर्ष है। एप्लीकेशन फीस आपको इस भर्ती के लिए भी जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन बिना एग्जाम के होगा, ऑनलाइन पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर। ऑफलाइन तरीके से आप आवेदन कर सकते हो। असम जॉब लोकेशन है, ऑल ओवर इंडिया से आप आवेदन कर सकते हो। oil-india.com ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप इस भर्ती का आवेदन पत्र डाउनलोड कर सकते हो। लास्ट डेट आवेदन सेंड करने की 1 जुलाई 2021 है।
आवेदन फॉर्म आपको नोटिफिकेशन में एंड में दिया गया है और साथ साथ एड्रेस भी आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो, जिस पर आपको आवेदन फॉर्म सेंड करना होगा। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है बैंकिंग सेक्टर में। जहां दोस्तों Translator और Consultants के यहाँ पर भर्ती निकली है। वेरियस नंबर ऑफ वैकेंसीज है। सैलरी की जानकारी भी आप पोस्ट वाइज नोटिफिकेशन से ही चेक कर सकते हो। बात अगर इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की की जाए तो ग्रेजुएट डिग्री से यहाँ पर Translator पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जबकि कंसल्टेंट के लिए MBBS degree से आप अप्लाई कर सकते हो। मैक्सिमम आयु सीमा Translator के लिए यहाँ पर 70 वर्ष है और यहाँ पर कंसल्टेंट के लिए 65 वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन भी पर्सनल इंटरव्यू से होगा, बिना एग्जाम के भर्ती है। ऑनलाइन तरीके से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। Jammu and Kashmir job location है, ऑल इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। jkbank.com ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट हो चुके हैं 11 जून 2021 से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 14 जुलाई 2021 है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है हिंदुस्तान स्टील वर्क्स कंस्ट्रक्शंस लिमिटेड में। HSCL के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। पोस्ट है general manager, additional general manager, deputy general manager की। वेरियस नंबर ऑफ वैकेंसीज है। सैलरी जनरल मैनेजर के लिए 90,000 से 2,40,000 प्रति माह के लिए है। एडिशनल जनरल मैनेजर के लिए 80,000 से 2,20,000 है। डिप्टी जनरल मैनेजर के लिए 70,000 से 2 लाख प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। बात अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की की जाए तो engineering degree, CMA, CA, MCA, MMS, post graduate diploma LLB से आप अप्लाई कर सकते हो। पोस्ट वाइज eligibility आप नोटिफिकेशन से मैच कर सकते हो और बाद में सिंपली अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट यहाँ पर मैक्सिमम 41, 45 और 49 वर्ष है अलग अलग पोस्ट के लिए। जनरल और OBC category candidates के लिए 500 रुपये आवेदन शुल्क है। SC, ST, PWD और डिपार्टमेंटल इंटरनल कैटेगरी कैंडिडेट्स को कोई भी शुल्क जमा नहीं करना होगा। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट या ग्रुप डिस्कशन, GD और पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर ऑनलाइन तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। कोलकाता जॉब लोकेशन है, ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। hsclindia.com portal से आप ऑनलाइन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट हो चुके हैं 14 जून 2021 से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 14 जुलाई 2021 है। उसके बाद दोस्तों जो 5 नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन में, DIC के अंतर्गत भर्ती है। पोस्ट है senior developer, developer, designer, software tester developer, system administrator, content manager या Writer की। टोटल वैकेंसीज आप पोस्ट वाइज नोटिस से चेक कर सकते हो। सैलरी की बात की जाए तो सीनियर Developer के लिए 1,20,000 है। Developer, designer, software tester developer, system administrative के लिए यहाँ पर 60,000 रुपये सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। Content Manager या Writer के लिए 50,000 रुपये प्रति माह के लिए है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर इसमें बात की जाए तो graduate degree, BB Tech, MSc, MCA से आप अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 18 वर्ष आयु सीमा है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा क्वालिफिकेशन, एज, एकेडमिक रिकॉर्ड और एक्सपीरियंस के आधार पे बिना एग्जाम की सीधी भर्ती है। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो।
दिल्ली जॉब लोकेशन है। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। dic.gov.in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 1 जुलाई 2021 है। उसके बाद दोस्तों जो 6 और लास्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है पुलिस डिपार्टमेंट में। पुलिस विभाग के अंतर्गत Police Sub Inspector PSI की पोस्ट है। 402 नंबर ऑफ वैकेंसीज है। सैलरी 37,900 से 70,850 प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। 21 से 30 वर्ष आयु सीमा है। GM और 2A 2B 3A 3B के लिए 500 रुपये एप्लीकेशन फीस है। SC ST category first के लिए 250 रुपये है। पेमेंट आप कर सकते हो State Bank of India SBI या ओनली पोस्ट ऑफिस से। सिलेक्शन होगा इसमें आपका written examination, physical standard test और एंड्योरेंस टेस्ट के आधार पे। फिजिकल और पैटर्न की जानकारी आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो। ऑनलाइन ही आप आवेदन कर सकते हो। कर्नाटका जॉब लोकेशन है। ksp.gov.in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट की अगर बात की जाए तो एक बार फिर से एक्सटेंडेड कर दी गई है। अब आप इस भर्ती के लिए 7 जुलाई 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की यानी कि 19 जून 2021 की टॉप 6 भर्तियों की पूरी जानकारी। अगर आपको अब इन भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके आप यहीं से किसी भी भर्ती की नोटिफिकेशन की PDF simply download कर सकते हो। लिंक यहीं पर प्रोवाइड किए गए हैं। आवेदन करने के लिए भी यहीं पर आपको लिंक दिए गए हैं। आप किसी भी भर्ती के लिए डायरेक्टली यहीं से आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।